नमस्कार, मैं doctor Poonam Goyal, radiation oncologist, Manipal hospital Jaipur से आज आपके सामने ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस के बारे में कुछ बताने जा रही हूँ। The pink ribbon denotes the pink health of a female. Breast cancer महिलाओं में पाए जाने वाला सबसे कॉमन कैंसर है। वर्ल्ड वाइड कैंसर की इंसिडेंस बढ़ती ही जा रही है। India अप्रॉक्सीमेटली 1/3 ऑफ केसेस पूरे वर्ल्ड के ब्रेस्ट कैंसर के प्रेजेंट करता है, जिसमें से percentage of death rate more than 50% है। सबसे बड़ा कारण है lack of awareness and delayed diagnosis. So आज हम इसी अवेयरनेस के बारे में बात करेंगे। ब्रेस्ट कैंसर क्या है? कोई भी एबनॉर्मल लंप जो कि आपके ब्रेस्ट या आर्म पिट में हो, या फिर कोई भी ऐसा स्किन चेंज जो कि एबनॉर्मल हो, लाइक स्किन का थिक होना, रेड होना, या फिर उसमें कोई भी छाले या अल्सर का आना। इसके अलावा निपिल का रिट्रैक्शन या निपिल का किसी भी तरीके से कोई भी चेंज निपिल एरियोला कॉम्प्लेक्स में, ये एक अलार्मिंग साइन है कि आपको ब्रेस्ट कैंसर हो सकता है। सो अगर आपको ऐसा कोई भी साइन या सिम्टम नज़र आता है तो आप तुरंत अपने डॉक्टर को जाके विजिट करें। Breast cancer screening programs all over world इस मंथ में डाले जाते हैं। इसके 3 पार्ट होते हैं। सबसे पहला पार्ट होता है सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन। कोई भी महिला जो कि 20 साल से ज़्यादा की उम्र की है वो इस सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन कर सकती है। महीना ख़त्म होने के पहले हफ्ते में अपना ब्रेस्ट खुद एग्जामिन कर सकती है। इसके रिलेटेड वीडियोस यूट्यूब पे, इंटरनेट पे डाले काफ़ी प्रचलित हैं। इसमें महिला खड़े होकर, बैठकर और लेटकर तीनों पोजीशंस में अपने ब्रेस्ट को एग्जामिन कर सकती है। ये इसके लिए शुरू किया जाता है ताकि आपको एबनॉर्मल और नॉर्मल ब्रेस्ट का डिफरेंस पता लग सके। सेकंड थिंग होती है clinical breast examination. Clinical breast examination कोई भी Healthcare professional से करवाया जा सकता है, जो कि 3 साल में एक बार होता है। आखिरी बट लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है स्क्रीनिंग मैमोग्राफी। स्क्रीनिंग मैमोग्राफी कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक छोटा सा एक्सरे होता है जिसमें बहुत लो डोज में एक्सरे हम देते हैं, जो कि स्पेशली ब्रेस्ट में होने वाले किसी भी चेंज को डिटेक्ट कर लेता है। और ये डिटेक्शन इतना अर्ली होता है कि जितना पहले आपके क्लिनिशियन या आप खुद भी उसे डिटेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो स्क्रीनिंग मैमोग्राफी से ये फ़ायदा होता है कि हम कैंसर को बहुत जल्दी डिटेक्ट कर लेते हैं, जिससे क्योर रेट और लॉन्गेविटी ऑफ लाइफ जो होती है पेशेंट की वो काफ़ी बढ़ जाती है। ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीनिंग के लिए जो स्क्रीनिंग मैमोग्राम होते हैं वो जनरली 40 साल से बाद की उम्र पे एडवाइजेबल होते हैं, क्योंकि वो एक सही टाइम होता है इस मैमो को करने का। 40 साल के बाद हर साल एक बार स्क्रीनिंग मैमोग्राफ जरूर करवाएं। 40 साल से कम की अगर उम्र है आपकी और आपको स्क्रीनिंग करवानी है तो उस कंडीशन में ultrasound of breast is advisable. Main treatment modalities जो ब्रेस्ट कैंसर को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती हैं उसमें सबसे पहले आता है सर्जरी, सेकंड नंबर पे कीमोथेरेपी या हार्मोन थेरेपी एंड लास्ट आता है रेडियोथेरेपी। ये तीनों मोडालिटी का डिसीजन एक ट्यूमर बोर्ड के थ्रू किया जाता है, जो कि पेशेंट के इन्वेस्टिगेशन और उनकी स्टेजिंग के बेस पर डिसीजन लिया जाता है। इसमें कुछ कुछ डिसीजन आपकी स्टेजिंग के बेस पर होता है और कुछ डिसीजन पेशेंट के हाथ में होता है कि वो ब्रेस्ट कंजर्वेशन करवाना चाहता है या ब्रेस्ट कम्प्लीटली रिमूव करवाना चाहता है। ये सारे डिसीजन एक पूरी टीम के समक्ष लिए जाते हैं और फिर पेशेंट को ट्रीट किया जाता है। आजकल टेक्निक्स इतनी एडवांस हो गई हैं कि अगर हम ये ट्रीटमेंट ब्रेस्ट कैंसर का कंप्लीट ट्रीटमेंट टाइमली लें तो इससे क्योर रेट को काफ़ी इंक्रीज़ किया जा सकता है और लॉन्गेविटी ऑफ लाइफ काफ़ी बढ़ाई जा सकती है। सो आज की ज़रूरत ये है कि हम अर्ली डिटेक्शन और कंप्लीट ट्रीटमेंट पे जोर दें। So girls and ladies, you are the real backbone of your family. इसलिए आपसे ये हम्बल रिक्वेस्ट है कि इस मंथ में अपने आप को थोड़ा सा टाइम दें, इस मंथ में अपने आप को ये अपनी Healthcare की गिफ्ट दें, अपनी मदर, सिस्टर, डॉटर्स इनसे बात करें, अपना एग्जामिनेशन, सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करें और कहीं भी कोई भी ऐसा डाउट आए या कोई भी ऐसा सिम्टम आपको मिले जो मैंने बताया है तो अपने नियर बाई डॉक्टर से विज़िट करें और उनकी बताई हुई जांच और इलाज को आगे कराएं। धन्यवाद।